हेलो दोस्तों, मेरे पास है पंद्रह हजार में one of the best camera phone. इसका जो नाम है Realme 11X 5G। पिछले पंद्रह दिनों से इस फोन को मैं यूज कर रहा हूँ। अब बारी आ चुका है कंप्लीट फुल रिव्यू देने का। इस पंद्रह दिन यूज करने के बाद ये फोन मुझे कैसा लगा है, इसमें क्या-क्या कमियां है, क्या-क्या अच्छी चीज है, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। आप सिर्फ वीडियो को एंड तक देखते रहिए। जब ये फोन आप खरीदोगे, पहला जो चीज आपको सबसे अच्छा लगेगा जो है इसके डिजाइन। हाँ जी दोस्तों, ये फोन यूनिक डिजाइन के साथ आ रहा है। पीछे से देखने में काफी प्रीमियम लगता है। इसका बैक पैनल जो है पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, शाइनी डिजाइन है। फोन को हल्का टेढ़ा करोगे तो इसमें एस पैटर्न सा आ जाता है, जो देखने में काफी प्रीमियम लगता है। इसकी बैक पैनल में क्रैशेस भी नहीं आता है और फिंगरप्रिंट का निशान इतना ज्यादा नहीं आता है। लेकिन इसका कैमरा का जो बाम है वो बहुत ज्यादा बाहर हुआ है। इसका जो कैमरा मॉड्यूल बहुत सारे दोस्त को पसंद नहीं आता है। खैर, इसका जो फ्रेम है वो पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, बॉक्सी स्टाइल में आता है। ये फोन छोटा है, हाथों में फिट हो जाता है, लेकिन इसका वेट थोड़ा सा ज्यादा कर दिया है, 193 ग्राम का है। इसके वजह से फोन हाथों में थोड़ा सा भारी फील देगा। पहले पहले यूज करने में तो दिक्कत होगा, लेकिन यूज करते करते आपका आदत पड़ जाएगा। खैर, फ्रंट साइड से देखोगे तो इसमें सेंटर पंच होल है, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन बहुत ही छोटा रखा है। डेडिकेटेड सिम स्लॉट है और इसमें साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर है, जो हर बार एक्यूरेट और फास्ट काम करता है। एक ट्रूली 5G phone है दोस्तों। इसमें मल्टीपल 5G bands का सपोर्ट है, 4G plus भी कंटिन्यू मिलता है। ऑनलाइन जब आप मूवी देखोगे या गेम प्ले करोगे, नेटवर्क का इशू इसमें नहीं आता है। खैर, अब बात करते हैं इस फोन की सबसे बड़ा हाईलाइटेड फीचर्स के बारे में। इस फोन के पीछे में है डुअल कैमरा सेटअप, प्राइमरी जो सेंसर है 64 मेगापिक्सल। इसमें अल्ट्रा वाइड सेंसर नहीं है दोस्तों, अगर रहता तो अच्छी बात होता। इसके 64 मेगापिक्सल कैमरा से आप बहुत ही अच्छा फोटो क्लिक कर पाओगे। हर फोटो में डिटेलिंग का कमी आपको महसूस नहीं होगा। लेकिन एक बात याद में रखना, हर फोटो की कलर को ये फोन बूस्ट करता है, स्पेशली स्काई की कलर, पेड़ पौधा का जो कलर है, ये फोन बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है। स्किन टोन का कलर को भी बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज करता है। देखो यार, पंद्रह हजार में 108 मेगापिक्सल का कैमरा फोन मिल जाएगा, लेकिन वो इतनी अच्छी तरीके से स्किन टोन का कलर को मैनेज नहीं कर पाता है जितनी अच्छी तरीके से ये Realme X करता है। स्किन टोन की कलर के साथ साथ डिटेलिंग भी अच्छा प्रोवाइड करता है। इसका जो सेल्फी कैमरा है वो भी स्किन टोन को अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है, डिटेलिंग भी अच्छा रखता है। जब मैंने पोर्ट्रेट मोड में फोटो क्लिक किया, बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है और एच डिटेक्शन को भी ठीक ठाक तरीके से फोन मैनेज कर लेता है। बैक कैमरा से और सेल्फी कैमरा से आप फुल एचडी में वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। इस प्राइस रेंज में कोई भी फोन स्टेबल वीडियो रिकॉर्ड नहीं करता है, ये फोन भी नहीं करता है दोस्तों। बाकी इसका ऑटो फोकस बहुत ज्यादा फास्ट है। अगर आप अच्छा कैमरा फोन लेने के लिए सोच रहे हो तो ये फोन आपको निराश नहीं करेगा। खैर, इसका डिस्प्ले का साइज एवरेज रखा है, लेकिन इसमें जो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है वो अच्छी तरीके से काम नहीं करता है दोस्तों। हर ऐप को 90 हर्ट्ज में ओपन करता है, क्योंकि जब इस फोन को आप यूज करोगे स्मूथनेस इतना ज्यादा फील नहीं होगा। ब्राइटनेस अच्छा रखा है, इंडोर आउटडोर डायरेक्ट सनलाइट में इसको आप आराम से यूज कर सकते हो। इसका प्रोसेसर पावरफुल है, इसलिए तो इसमें आप यूट्यूब पर 2K में वीडियो को देख सकते हो। 2K video अटकता नहीं है, स्मूथली प्ले होता है और इसमें कलर भी बहुत ही अच्छा आता है।
अगर आप मेरी तरह ज्यादा मूवी वगैरह देखते हो इसका डिस्प्ले आपको जरूर पसंद आएगा। लेकिन दोस्तों इस फोन में सिंगल स्पीकर है और स्पीकर का आउटपुट मुझे इतना खास नहीं लगा है, तो स्पीकर के मामले में ये फोन आपको निराश कर देगा। इसमें गूगल की डायलर मिलता है दोस्तों, कॉल रिकॉर्डिंग अनाउंसमेंट सुनाई देता है। इसको आप मैनुअली डिसेबल कर सकते हो, इसके लिए आपको प्ले स्टोर से ओ डायलर ऐप को इंस्टॉल करना होगा। इसमें डुअल माइक मिलता है, नॉइस को बहुत ही अच्छी तरीके से कैंसिलिंग कर लेता है। इस फोन में डायमेंसिटी का नया चिपसेट है जो कि सिक्स नैनोमीटर पर बना हुआ है और मेरे टेस्टिंग में अंतुतु स्कोर भी बहुत ही अच्छा निकल कर आया है। उसके हिसाब से ये फोन नॉर्मल यूज में तो मस्त है, लेकिन एक बात याद में रखना दोस्तों, इसका ऐप ओपनिंग बहुत ज्यादा स्लो है। कितना स्लो है आप यहाँ पर देख सकते हो, मैं ऐप को ओपन कर रहा हूँ, बहुत लेट में ओपन हो रहा है। खैर ऐप ओपन ऐप क्लोज में जो एनिमेशन है इसमें जीटर नहीं मिलेगा। इतने दिनों से इसको मैं यूज कर रहा हूँ, एक बार भी ये फोन हैंग नहीं किया है। लेकिन जब आप इसमें गेम खेलोगे, बीजीएमआई जैसा गेम फोर्टी एफपीएस में चलता है और इसका जायरो बहुत ज्यादा स्लो है दोस्तों, इतना स्लो है मैं आपको क्या ही बताऊं, आपके सामने वीडियो है आप देख सकते हो। क्योंकि अगर आप जायरो प्लेयर हो तो भाई इस फोन को आप छोड़ दीजिए। इसमें फोर्टी एफपीएस के हिसाब से गेम तो अच्छा चलता है, लेकिन जब इसमें आप स्क्रीन रिकॉर्ड करके गेम प्ले करोगे तो एफपीएस डाउन हो जाता है और थोड़ा बहुत लैग करना स्टार्ट कर देता है। इसमें L P D D R four X का रैम है, U F S two point two का स्टोरेज टाइप है। रैम मैनेजमेंट मुझे डिसेंट सा लगा है दोस्तों। मेरे पास six G B one twenty eight G B variant है, ऑब्वियसली इसमें वर्चुअल रैम का फीचर्स भी मिलता है। मुझे तो इसका परफॉर्मेंस डिसेंट सा लगा है, गेमर के लिए फोन में रिकमेंड नहीं करूंगा। खैर ये फोन हाल फिलहाल में एंड्रॉइड थर्टीन में रन हो रहा है और इसमें Realme U I four point zero है। अच्छी बात तो है इसमें दो साल का एंड्रॉइड अपडेट और तीन साल का सिक्योरिटी पैच अपडेट मिलेगा। लेकिन दोस्तों इसकी ओएस में ब्लूटूथ मिलेगा, थोड़ी बहुत ऐप रिकमेंड मिलेगा, क्योंकि इसमें जो ऐप मार्केट है उसकी तरफ से आपको थोड़ा बहुत एड्स देखने को मिल जाएगा, क्योंकि ऐप को इंस्टॉल करने के लिए ये फोन थोड़ा सा ज्यादा फोर्स करता है। बाकी इसका यूआई मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। डे टू लाइफ यूज में एक यूजर को जो जो फीचर्स का जरूरत है वो आपको इस फोन में मिल जाएगा। इस फोन का बैटरी बैकअप मुझे सुपर लगा है। दिन में एक बार चार्ज करते हो तो सारे दिन का बैटरी बैकअप निकल कर देता है। इस फोन के साथ जो इनबॉक्स थर्टी थ्री वाट का एडेप्टर आता है, जीरो परसेंट से फुल चार्ज करने के लिए वन आवर फिफ्टीन मिनट के आसपास में टाइम लेता है। अच्छी बात तो यह है इसमें आइडियल बैटरी ड्रेन इतना ज्यादा नहीं मिलता है, मुझे पाँच परसेंट के आसपास में मिला है, तो ये इतना ज्यादा भी नहीं है, क्योंकि इसका बैटरी बैकअप लेकर एक यूजर से शिकायत नहीं आएगा। लेकिन मेन मुद्दे की बात करते, क्या इसको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज में खरीदना चाहिए? Six G B one twenty eight G variant का प्राइस है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज और उसके हिसाब से देखा जाए ये फोन बेस्ट कैमरा फोन है, बेस्ट डिजाइन फोन है और बेस्ट बैटरी बैकअप फोन है। उसी के साथ नेटवर्क भी अच्छा मिलता है, डिस्प्ले का क्वालिटी भी जबरदस्त है।
लेकिन दोस्तों इसका जो परफॉर्मेंस है वो इतना अच्छा नहीं है दोस्तों। कैजुअल गेमिंग करते हो आपके लिए ठीक ठाक है, नॉर्मल यूज करते हो आपके लिए ठीक ठाक है। याद में रखना है ऐप ओपनिंग इसका बहुत ज्यादा स्लो है। उसी के साथ इसमें जो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है वो सिर्फ नाम का है, 90 हर्ट्ज में काम करता है। ये दो चीज को अगर आप कॉम्प्रोमाइज कर लेते हो तो ये फोन 15,000 रुपीज में one of the best phone बन जाता है आपके लिए। आप जरूर इसको ले सकते हो। आपको 11X 5G कैसा लगा है आप मुझे कमेंट में जरूर बता सकते हो। इस फोन का सारे पॉजिटिव चीज, सारे नेगेटिव चीज मैंने ऑनेस्टली आपके साथ शेयर किया। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। हो सके तो ये वीडियो आपके दोस्त के साथ भी शेयर कर देना जिसका बजट 15,000 रुपीज है।